Hi everyone, welcome in the presentation session 2021। आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम अपनी पेपर को बेस्ट तरीके से अटेम्प्ट कर सकते हैं। मेरे पास पास कुछ स्टूडेंट्स के पेपर हैं जिसमें बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ पेपर किया गया है। इससे आप ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकते हैं। चलें स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन। ये आप देख सकते हैं कि ये सब्जेक्टिव पेपर स्टार्ट करने का तरीका कि सबसे पहले आपने यहाँ पे लिखना है हिस्सा इंशाइया, <clears throat> यानी ये सब्जेक्टिव पेपर आप स्टार्ट करें, हिस्सा है अव्वल। उसके बाद जब आप सवाल स्टार्ट करें, यानी आप अपने शॉर्ट आंसर स्टार्ट करें, तो अगर आपके क्वेश्चन पेपर में थ्री पार्ट्स हैं तो आप पार्ट वन करने लगे, आपने उसकी हेडिंग दी, सवाल नंबर लिखा, उसके बाद आपने क्वेश्चन नंबर वन, अगर तो वन करना है तो आप यहाँ हेडिंग देंगे वन। उसके बाद वन लिखने के बाद आपको पूरा क्वेश्चन लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपने नंबर वन लिखा, उसके बाद आपने यहाँ पे हेडिंग दे दी, जो क्वेश्चन आप कर रहे हैं उसकी आपने शॉर्ट आंसर की हेडिंग दी, उसके बाद आपने उसको अटैम्प्ट किया। लेकिन आपने ये ध्यान रखना है कि जब आप लिख रहे हैं तो आपकी कोई कटिंग ना हो बीच में। और देख सकते हैं आपके कितना नीट पेपर हुआ है। उसके बाद आप गए हैं क्वेश्चन नंबर टू पे, तो क्वेश्चन नंबर टू की हेडिंग, उसकी उस सवाल की मेन हेडिंग जो आपने उस क्वेश्चन से बनाई है, उसके बाद आप उसको करेंगे। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जिस जो आंसर दिया हुआ है वो कैसे बुलेट्स में दिया हुआ है, वन टू थ्री, इससे सवाल की खूबसूरती शो होती है। <clears throat> नेक्स्ट इज़, अब आप अगर क्वेश्चन नंबर आगे फोर कर रहे हैं, फाइव कर रहे हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग नंबर करेंगे। लेकिन अगर आप क्वेश्चन पेपर के अकॉर्डिंग, अब जैसे आप क्वेश्चंस नहीं लिख रहे हैं तो नंबर वन के बाद आपने नंबर टू लिखा, लेकिन आपने नंबरिंग बिल्कुल ठीक करनी है। ये नहीं कि अब आप नंबर थ्री बेशक लिख रहे हैं क्वेश्चन, लेकिन नंबर आपने यहाँ पे वो वाला ऐड करना है जो क्वेश्चन पेपर में मेंशन है। अगर आप यहाँ नंबर थ्री लिख देते हैं और जवाब आप इस क्वेश्चन का इस नंबर का दे रहे हैं तो वो रॉन्ग कंसीडर होगा। नेक्स्ट, ये देखें डिफरेंस। अब डिफरेंस जो है वो हमेशा हम ऐसे कंपैरिजन जैसे करते हैं उस तरह साइड बाय साइड इसको शो करते हैं। इसके अंदर बस एक चीज़ की कमी है जो मैं आज आपको ऐड करके बताऊंगी। आपने स्केल से यहाँ पे लाइन शो करनी है, मेंशन करनी है, ताकि इसका डिफरेंस सही पता चले। अब मुझे तो वैसे प्रैक्टिस है तो मैं स्केल से नहीं, मैं हाथ से आपको लाइन शो करके दिखाती हूँ।
अब इसके नीचे आपको ऐसे लाइन करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी टेढ़ी हो गई है, एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन आपने स्केल से लगानी है। <laughs> नेक्स्ट is, अब हमने क्वेश्चन नंबर एट करना है तो फिर उसकी हेडिंग दी, फिर आपको जो क्वेश्चन आता है, बेशक आपको एट के बाद फाइव याद आया, सिक्स याद आया, आपने उसके अकॉर्डिंग सवाल की नंबरिंग बिल्कुल एग्जैक्ट करते जानी है। जब तफसीली जवाब की तरफ आप जाते हैं तो आपने सबसे पहले लिखना है तफसीली जवाबात हेडिंग। नेक्स्ट उसके बाद आपने क्वेश्चन पूरा लिखना है तो ठीक, अदरवाइज़ आप उसकी बिल्कुल मेन हेडिंग बनाएंगे क्वेश्चन से। उसके बाद लॉन्ग क्वेश्चन करने का बेस्ट तरीका जो मैंने क्लास में भी बताया, मैं अभी भी बताऊंगी, आपके पेपर हैं, बहुत हेल्प होगी आपको। अगर आप इस तरह क्वेश्चन करेंगे तो आपको एट में से सेवन मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज़ आपको क्वेश्चन बहुत अच्छा भी आता है लेकिन आप उसको स्ट्रेट सीधा पेपर में भर देते हैं पेपर, तो उसके आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। आपने सबसे पहले उसका तारुफ लिखना है। नेक्स्ट ऐसे आपने स्ट्रक्चर बनाना है। आप देख सकते हैं कि इस स्ट्रक्चर में कोई कटिंग नहीं है, बहुत अच्छा स्ट्रक्चर बना है। इस स्ट्रक्चर की बेस पे अब एग्जामिनर यानी लाइक मैंने सपोज ये चेक कर रही हूँ पेपर और मैंने ये सारा समझ लिया, मुझे पता चल गया कि अब इस पेपर में आगे एक्सप्लेन क्या किया गया है। नेक्स्ट देखें अब उसको कितने खूबसूरती के साथ उन्होंने लिखा हुआ है, सारी हेडिंग्स। बस इसमें कमी ये रह गई कि आपने इसके नीचे लाइन नहीं की, लेकिन अगर आप इसके नीचे लाइन नहीं लगाएंगे तो भी ये पेपर इतना नीट है कि इसमें आपको फुल मार्क्स मिल सकते हैं अगर आपने एज it is लिखा हो। जब आप सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट करें आप नंबर टू लिखें और उसको स्टार्ट कर दें, लेकिन सवाल स्टार्ट करते वक्त आपने सबसे पहले उसका तारुफ लिखना है, then अगर उसकी तारीफ़ है तो तारीफ़ लिखनी है, और तारीफ़ को आपने हमेशा इन्वर्टेड कॉमास में लिखना। आप देख सकते हैं किस तरह लिखा हुआ है। इन पेपर प्रेजेंटेशन से आप इसको कॉपी करके अपने पेपर में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पेपर जो मैंने आपको दिखाना था। नेक्स्ट ये मैंने आपको कल भी बताया था कि आप हमेशा सेंट्राइज करके लिखें अपनी डेफिनेशन को। उसके बाद अगर आपके पास टाइम है तो आप इसके नीचे लाइन मार्कर से इसको बोल्ड शो करवाएं पेपर में, ठीक। लेकिन जब आपने इसको करना तो आपने ये नहीं करना कि आप इसके ऊपर जैसे वर्ड के ऊपर लाइन जा रही है, नहीं, आपने हमेशा इसके नीचे लाइन शो करनी है अगर टाइम मिले तो। अदरवाइज़ अगर आप सेंट्राइज करके भी लिख देंगे इन्वर्टेड कॉमा में तो मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट फिर आपने वैसे ही स्ट्रक्चर बनाना है।
उसके बाद आप देखें कि कितने अच्छे से उन्होंने नंबर लिखे हुए। सिर्फ नंबर मेंशन करें क्वेश्चन का और उसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट कर दें। Next is question number three की तरफ आप जैसे आपने अब नेक्स्ट पार्ट शुरू करना है तो नेक्स्ट पार्ट का नंबर दिया, उसके बाद उसके नंबर आपने मेंशन करना शुरू कर दिया कि वन टू इस तरह। ये देखें, जैसे मैं आपको कह रही थी कि डिफरेंस आपने करना है तो उसके दरमियान आपने लाइन लगानी है। तो कितनी इन्होंने अच्छी लाइन लगाई हुई है कि आपने जो आपके कटा हुआ मार्कर होता है, कट वाला मार्कर, इसकी आपने ये वाली साइड जो है, ये इस वाली साइड को ऐसे करके रखा और ऐसे करके आप लगाएंगे तो ये ऐसे करके स्ट्रेट मोटी लाइन आएगी। अगर आप बिल्कुल इसको ऐसे खड़ा करके लगाएं तो ये बारीक लाइन आएगी। अब आपको दोनों लाइन में फ़र्क दिख रहा होगा, ये मोटा ये बारीक। तो आपने ऐसे रख के इसको अपने स्केल के साथ लाइन लगानी है ताकि ये मोटी लाइन आए, जैसे ये दरमियान में इन्होंने लगाई हुई है। तो ये पेपर हमारा सेकंड पेपर था। ये देखें, थर्ड पेपर में न्यू चीज़, एक न्यू चीज़ ये है कि जब आप सेंट्राइज करके डेफिनेशन को लिख रहे हैं तो उसके साइड पे भी आपने लाइन शो कर दी। ये तो आपकी प्रैक्टिस पे और टाइम पे डिपेंड करता है कि आप कितनी चीज़ें ऐड कर सकते हो, वरना एक बेसिक पेपर बिल्कुल देखा जाए सिंपल जो नीट भी हो और अच्छा भी हो, तो वो मैंने आपको बताया कि सेंट्राइज करके आप डेफिनेशन लिखें और इन्वर्टेड कॉमास में लिखें बस। अब इन्होंने यहाँ पे लाइन ऐड की हुई है लेकिन इसके नीचे लाइन नहीं लगाई हुई। आप इसके नीचे यहाँ पे आपका जैसे पेपर हो गया, आप इसके नीचे आपने इसके नीचे लाइन मेंशन कर देनी है। अब जिन बच्चों को शौक़ है पढ़ने का वो तो ये सेशन अटेंड कर रहे हैं, ज़ाहिर है उन्होंने मार्क्स गेन करने हैं। ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। ये आपको यूट्यूब पे भी मैं इसकी वीडियो अभी अपलोड करूँगी, तो जो स्टूडेंट्स अभी ऐड नहीं हो सके हमारे सेशन में तो वो बाद में इसको यूट्यूब पे देख सकते हैं। सेम नेम के साथ मेरा यूट्यूब चैनल है Smart Learning Tree, तो आप वहाँ से इसको वीडियो को देख सकते हैं। और फिर नीचे कमेंट्स में अगर आपको कोई प्रेजेंटेशन नहीं समझ आई, यानी न्यू मेथड आपको न्यू मेथड अगर आप चाहते हैं और मैं बताऊं तो आप नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। अगर आप कोई प्रेजेंटेशन हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप बता सकते हैं।
ये टिप्स हैं, पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स हैं, और आपके सारे कमेंट्स जो आप यहाँ पे दे रहे हैं वो वहाँ पे यूट्यूब पे भी सेम शो होंगे जो आप कमेंट्स कर रहे हैं। तो ये राइटिंग प्रेजेंटेशन आप देखें, वहाँ पे भी मैं इसका आंसर दे दूँगी अगर मैं अभी नहीं दे सक रही। बाद में मैं इस वीडियो को देखूँगी कि आपने कौन से इम्पोर्टेंट कमेंट्स किए थे। <laughs> अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट प्रेजेंटेशन की तरफ। ये बेस्ट पेपर्स तो मैंने उर्दू के आपको बता दिए। ये कमेंट्स बाद में भी आप देख सकते हैं, जो आप कमेंट्स कर रहे हैं उसके जवाब मैं वहाँ भी मेंशन कर दूँगी यूट्यूब पे। ये फुल वीडियो मैंने रिकॉर्ड करके वहाँ पे करनी है। ये अभी तो लाइव इंस्टा पे है। नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ इंग्लिश का पेपर भी आप कैसे अटैम्प्ट कर सकते हैं। ये देखें, अब आप इसको स्टार्ट करें। सब्जेक्टिव टाइप, सब्जेक्ट आपका है प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स। अब यहाँ पे यहाँ पे जो पेपर होगा वो मेंशन करेंगे, ठीक। उसके बाद आपने क्वेश्चन हेडिंग देनी है, जो पार्ट है साथ आप उसका नंबर भी मेंशन कर दें, लाइक ये वन, मार्कर से करें आप, पेंसिल से नहीं। देन अब आपने question number one, same method, आपने नंबर वन सवाल स्टार्ट करना है, देन उसके बाद सेकंड करना है तो फिर सेकंड नंबर, थर्ड करना है तो थर्ड नंबर। अब डिफाइन इकोनॉमिक्स है, लेकिन फर्स्ट यहाँ पे मिस्टेक ये है कि आप यहाँ पे हेडिंग देते हैं इकोनॉमिक्स की, उसके बाद इकोनॉमिक्स की हेडिंग देने के बाद उसकी डेफिनेशन लिखी जाती है, और डेफिनेशन हमेशा आपने इन्वर्टेड कॉमास में लिखनी है। इन्वर्टेड कॉमास में नहीं लिखेंगे पॉइंट फाइव तो आपके यहीं से डिडक्ट हो जाएंगे, आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे। अभी जैसे कि डेफिनेशन की मेन बात थी बिल्कुल जैसे यहाँ तक, तो हमने इसको इन्वर्टेड कॉमास में लिख दिया। <clears throat> तो ये आपने क्वेश्चन नंबर अब टू पे आ गए। टू क्या देखें आप पेपर कितना नीट हुआ हुआ है ये पेपर, ठीक। अब जैसे ये शॉर्ट आंसर हुआ हुआ है, आप ये कहते हैं कि शॉर्ट आंसर जो होते हैं वो टू मार्क्स का है, तो हम उसमें इतनी मेहनत क्यों करें, जबकि आप जबकि आप सवाल करें, आप बुलेट्स को ऐसे डॉट वाला भी शो कर सकते हैं, आप बुलेट्स में स्टार भी बना सकते हैं।
ठीक, आप ये वाले बुलेट्स, ये जो होते हैं ऐसे एरो वाले बुलेट्स को भी यूज़ कर सकते हैं। हमारी रोज़ अब प्रेजेंटेशन सेशन होगा 11 पीएम डेली, आप उसको अटेंड करें। जो मार्कर यूज़ करना है, जो पेन यूज़ करना है, कहाँ black pen use, black marker use करना है, कहाँ ब्लू मार्कर यूज़ करना है, मैं आपको बताऊंगी। मार्कर नंबर भी मेंशन कर दूंगी कि आपने कौन सा मार्कर यूज़ करना है। ब्लैक, ब्लैक मार्कर ना, ब्लैक मार्कर बेसिकली ठीक नहीं रहेगा। ब्लू मार्कर से जो पेपर की शो निकलती है ना, वो ब्लैक से नहीं निकलती। ब्लैक मार्कर आप लोग डायग्राम्स के लिए, स्ट्रक्चर के लिए, उसके लिए यूज़ करें, ठीक, वो बेस्ट है। अगर आप कोई डायग्राम बना रहे हैं वो अलग शो होगी। जैसे मैंने आपको फर्स्ट पेपर में, इधर मैंने आपको ये फर्स्ट पेपर में मैं आपको भी दिखाती हूँ। लाइक जैसे आप ये वाला पेपर है, अब इसमें अगर आपने ये बनानी है चीज़ तो आप इसको ब्लैक मार्कर से बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छी लगेगी, ठीक। ऐसे देखें, ये ब्लैक है तो ये आप यहाँ ब्लैक करें। आपके पास तो स्केल होगा, मैं तो फ्री हैंड बना रही हूँ इसको। तो ये डार्क करके बनानी है आपने, लाइट करके नहीं बनानी। तो आप ये देखें कि ब्लू सही है कि ब्लैक, ब्लैक ज़्यादा सही है क्योंकि डायग्राम जो होती है ना वो ब्लैक से बनानी चाहिए। कोई भी ग्राफ हो कुछ हो वो ब्लैक से बनाए तो ज़्यादा बेहतर लगता है। तो बात अब हम कर रहे थे इंग्लिश की प्रेजेंटेशन की। इंग्लिश के पेपर को आप कैसे बेस्ट तरीके से कर सकते हैं। अच्छा, फर्स्ट हमने क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आ गए। क्वेश्चन नंबर फोर में हमने पॉजिटिव, पॉजिटिव यूटिलिटी बतानी है, उसको लिखा। लेकिन ये गलती नहीं करनी है आपने कि इसको आप ये सेंटर में करके लिख रहे हैं। आपने इसको यहाँ बिल्कुल पॉइंट से जिधर आपकी लाइन है बस थोड़ा सा इधर से करके आपने स्टार्ट करनी है। अब ये प्रेजेंटेशन सेशन डेली आपका ग्यारह बजे रात को मैं लूँगी क्लास। जो जो बच्चे अटेंड करना चाहते हैं, ज़ाहिर है जो आप लाइव सीख रहे हैं, लाइव क्वेश्चंस कर सकते हैं, वो बाद में आप करेंगे तो ठीक मैं जवाब दूंगी, लेकिन आप यहाँ पे मुझसे लाइव जवाब ले सकते हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हो, आप अगर कुछ शेयर करना चाह रहे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट is देखें यहाँ पे बुलेट्स हैं। अभी अच्छा इसमें आप डायग्राम्स तो बना ही सकते हैं, आप अपने बुलेट्स पॉइंट को भी ना, बुलेट्स पॉइंट को भी आप इस तरह करके देखें, ऐसे करके बुलेट्स अपनी बना सकते हैं। नेक्स्ट ये देखें, जैसे मैं आपको कह रही थी कि आप लॉ ऑफ जैसे डिमांड का सवाल उन्होंने किया, बेशक शॉर्ट आंसर है, लेकिन ये स्ट्रक्चर उन्होंने ब्लैक से बनाया। तो ये अलग चीज़ प्रोमिनेंट हो रही है कि सवाल ब्लू मार्कर से, पेन से जवाब, वो भी इन्वर्टेड कॉमास में, और उसके बाद स्ट्रक्चर आपने ब्लैक से किया, ब्लैक से इसके बॉर्डर्स बना के सारा। नेक्स्ट is अब यहाँ पे जो आप पॉइंट्स दे रहे हैं मेंशन करें, इसको भी आप one two three black marker से करें। डिफरेंस आपने बीच में लाइन लगा के, और लाइन में लाइन लगाते हुए आपने ऐसे नहीं करना कि आप लाइन लगा रहे हैं और लाइन आपकी ये आप स्ट्रेट है, यहाँ आपका आप रुके रहे, तो ये देखें डॉट बन गया। उसके बाद फिर आप ऐसे करके नीचे वो मोटी होगी लाइन, फिर आप रुक गए, फिर नहीं, आपने एक ही दफ़ा में स्ट्रेट लाइन लगानी है। इस तरह जो डॉट डॉट वाली लाइन होती है, इतना पेपर ख़राब लगता है। ये देखिए, इन सारे पेपर में आपने एक चीज़ नोट की होगी इन सारे पेपर्स में कि जो भी पेपर्स हैं इनमें कोई कटिंग नहीं है और ये कितने नीट पेपर लग रहे हैं। यही होता है मार्क्स गेन करने का बेस्ट मेथड और बेस्ट तरीका कि आप इसमें कटिंग को कंट्रोल करें। जितनी कटिंग होगी, और कटिंग क्यों होती है? क्योंकि बच्चे आप स्टूडेंट्स जो हैं वो प्रैक्टिस नहीं करते और उसमें आपकी कटिंग बहुत होती है पेपर में, और जिससे आपके मार्क्स बहुत डिडक्ट होते हैं। नेक्स्ट हम जैसे लॉन्ग क्वेश्चन अब स्टार्ट करें तो लॉन्ग क्वेश्चन में हमने जो लॉन्ग क्वेश्चन करना है, देखें इन्होंने कितने अच्छे से क्वेश्चन का क्यू लिखा है ये ऐसे लाइन से। ये चीज़ें हैं इस प्रेजेंटेशन क्लास में नोट करने वाली। पेपर दिखाने का आपको मकसद ही ये है, अदरवाइज़ मैं आपको ऐसे भी टिप्स बता सकती थी, लेकिन दिखाने का मकसद ये है कि आप इन्हें देखें कि कैसे लिखा हुआ है। जो जो मेरी वीडियोस देखते हैं उनको लाइक करते हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया, thank you. ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती हैं, क्योंकि पढ़ते तो हम सारे डिफरेंट डिफरेंट अकेडमीज़ में हैं, लेकिन हमें वहाँ पे प्रेजेंटेशन क्लास नहीं बताई जाती, प्रेजेंटेशन क्लास होती नहीं है वहाँ पे, जबकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास होती है, ठीक, जिससे बच्चों के नंबर आते हैं। कोर्स तो सब हम, हम तो घर बैठ के भी पूरा कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं, इस तरह हम कॉलेज में भी जाते हैं वहाँ पूरी कर सकते हैं, लेकिन ये प्रेजेंटेशन क्लास जो होती है ना, ये स्पेशल उन स्टूडेंट्स के लिए होती है उन स्टूडेंट्स के लिए होती है जो पेपर में मार्क्स गेन करना चाहते हैं, ना कि सिर्फ पास होना चाहते हैं। अब यहाँ देखें आप, अब आप ये देखें कि कैसे ये यहाँ पे कर्व शो किया है मार्कर के साथ। अब ये जो ये डॉट्स हैं ये आप ब्लैक से शो कर सकते हैं, ठीक। ये जो डॉट डॉट है ना, यहाँ आप ब्लैक ब्लैक मार्कर यूज़ कर सकते हैं। ये एक पेपर था, देन आप ये देख सकते हैं, ये उर्दू का पेपर है, इसमें इसमें कैसे ये मेंशन किया हुआ है, इन्वर्टेड कॉमास, देन साइड पे मार्जिन लाइंस, ठीक, सेंटराइज करके लिखा हुआ है। अब इसके अंदर आप कर सकते हैं जैसे ये मेरे से तो स्ट्रेट लगी है क्योंकि मुझे तो इसकी प्रैक्टिस है। आप लोग जो हैं वो पेपर में स्केल यूज़ करके लगाएं तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर आप भी प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपसे भी ये लाइन बिल्कुल स्ट्रेट लगेगी। जो लोग मेरे से जो भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं वो मैं आपको ऑनलाइन भी पढ़ा सकती हूँ। आप नीचे कमेंट्स में मेंशन करें कि आप किस सब्जेक्ट में आपको प्रॉब्लम है, वो मैं आपको ज़रूर यहाँ पे लाइव सेशन में बताऊँगी। जो आपको टॉपिक समझ नहीं आता, आप बेशक प्रेजेंटेशन के बारे में, computer presentation, power point, M S Word, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। अच्छा, तो जैसे मैंने यहाँ पे लाइन लगाई स्ट्रेट, अब आप यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पे यहाँ पे ऐसे मेंशन कर सकते हैं। ये देखें ये शॉर्ट आंसर्स कैसे लिखे हुए हैं सेंटराइज करके, कितना नीट पेपर है। शॉर्ट आंसर ही आप आपके पेपर में एटी एटी परसेंट आप लोगों का पेपर जो होता है ना, सिक्सटी परसेंट बेसिकली वो होता है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव बेस, ठीक, जिसमें आपको ऑब्जेक्टिव पेपर होता है। तो उस ऑब्जेक्टिव पेपर में ही अगर आप वो मार्क्स गेन कर लो तो आपके मार्क्स अच्छे बन जाएंगे। जो लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं वो तो होते ही ट्वेंटी फोर मार्क्स के हैं, उसमें आप प्रेजेंटेशन और बेस्ट करके लिखो। ये देखो ये कैसे सेंटराइज करके लिखा हुआ है। लेकिन हाँ ये है कि आप ये जब साइड लाइंस लगी हुई है ना, तो ये साइड पे लाइंस बेशक मत लगाओ, सेंटराइज करके लिखो और उसके नीचे हाईलाइट कर दो उसको और इन्वर्टेड कॉमास में लिखो, तो वो ज़्यादा बेस्ट लगेगा, ठीक, जो मैंने आपको पहले दिखाया। अदरवाइज पेपर जैसे ये लिखी हुई है सेंटराइज करके, सिर्फ और सिर्फ आप इसके नीचे ऐसे करके ऐसे करके लाइन लगाना। इसकी आप प्रैक्टिस करो तो आप ऐसे ही जल्दी जल्दी पेपर में लाइन लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्लास इंशाल्लाह हमारी कल 11 बजे होगी और आपने जो जो कहा है, जैसे एम एम एस वर्ड का कहा है, वो भी पावर पॉइंट क्या होता है, वो भी बेसिक और उसके अलावा आप आगे क्या फील्ड रख सकते हैं आफ्टर इंटर बी कॉम इसके बारे में भी डिस्कशन होगी। आप बिजनेस मॉडल कैसे बना सकते हैं, वो भी मैं बताऊंगी नेक्स्ट सेशन में। आपको ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, यूट्यूब पे भी बताएं आप, क्योंकि ये तो एक लाइव सेशन है, ये वीडियो मैं वहाँ पे अपलोड करूँगी आफ्टर this session. अभी आप इसको देखें कि ये मेन हेडिंग, ये भी सेंटराइज करके लिखी है। पहले आप क्वेश्चन नंबर सेंटर में देते थे और हेडिंग यहाँ दे के फिर क्वेश्चन करते थे। अब ये देखें ये सेंटराइज, सेंटराइज ज़्यादा बेहतर है, ठीक। अगर आप यहाँ लिखते हैं तो आप इससे बेहतर है कि आप सेंटर में करके लिखें। ये नोट करने वाली चीज़ें जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये आप बाद में देखें कि इतने सारे मैंने आपको ये सारे ये मैंने आपको पेपर्स दिखाए हैं, तो इसमें से आपने क्या चीज़ें सीखी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ये देखें, ये देखें कितना अच्छा लिखा हुआ है ये, ठीक। ऐसे सी बनाएं आप, ऐसे बी बनाएं। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चंस। अब उसके बाद आपने जैसे सेंट्रल बैंक का क्वेश्चन लिखना है, सेंट्रल बैंक लिखा। अब ये देखें डेफिनेशन लिखी, उसके बाद आपने उसको सेंटर में करके लिखा। हाँ, साइड लाइन बेशक ना। अब यहाँ इंग्लिश में भी आप, इंग्लिश में भी आप ये इन इसको ऐसे हाईलाइट कर सकते हैं, लेकिन आपने ये ध्यान रखना है कि जो आप कर रहे हैं ना वो आप इसके बिल्कुल नीचे करके लगाएं लाइन। ये ना हो कि आप वर्ड के ऊपर करते तो वो वर्ड के ऊपर अगर चली जाती है ना लाइन, तो वो आपका कट किया हुआ कंसीडर होगा कि जैसे आपने लिख के उसे कट कर दिए, ठीक। तो ये नहीं चीज़ आपने करनी। नेक्स्ट ये देखें कैसे सेंटर में करके इसको लिखा हुआ है, वैसे ही आप इसको यहाँ पे लाइन मेंशन कर सकते हैं। ये सारा ये देखें, अब इसमें ये देखें न्यू चीज़ आपकी यहाँ पे नोट करने वाली है कि करेंसी प्रिंसिपल मेन बात थी ना इस लॉन्ग क्वेश्चन में, तो उन्होंने इसको हाईलाइट करके लिखा हुआ है, ठीक। नेक्स्ट फिर बैंकिंग प्रिंसिपल के बारे में है, तो ये बैंकिंग प्रिंसिपल लिखा हुआ है। और जब एक लाइन में आपका वर्ड पूरा नहीं आ रहा होता तो आप आधा वर्ड जैसे यहाँ लिख रहे हो उसके बाद लाइन लगाओ आप ऐसे डैश, और फिर यहाँ पे लिखो और यहाँ पे भी वो यहाँ पे डैश शो कर दो कि इसका मतलब है कि वो पिछला वर्ड नेक्स्ट वाली लाइन में जो वर्ड लिख रहे हो आप उसके साथ जोड़ा है, कंबाइन हो रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट ये देखें, नेक्स्ट ये बुलेट लगाई हुई है, ये भी बुलेट्स होती हैं, ठीक है। उसके बाद ये स्केच बनाया हुआ है, कितना नीट स्केच बना हुआ है ये, ठीक। लॉन्ग क्वेश्चन में, लॉन्ग क्वेश्चन में आपके स्केचेस के, उसके अलावा आपके ग्राफ्स के, इन सब के मार्क्स होते हैं। देखिए नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ, ये डिफरेंट दूसरा एक है मेरे पास पेपर, मैं उसको दिखाती हूँ आपको। ये सब्जेक्टिव पेपर आप देखें, यहाँ डेफिनेशन लिखने का तरीका देखें कि ये डेफिनेशन, ये देखें यहाँ पे भी वैसे ही बुलेट्स यूज़ की गई हैं, ठीक। हाँ, अब ये एक नई चीज़ मैं आपको बताऊँ कि अब जैसे इकोनॉमिक्स का पेपर होता है या मैथ का पेपर होता है या अब कोई भी डेफिनेशन लिखते हैं उसके अंदर फार्मूला आ जाता है, तो आप ऐसे करके ना बाद में उसको हाईलाइट कर सकते हैं, ठीक। देखिए कितना नीट पेपर है। जितने मैंने आपको पेपर्स दिखाए हैं आपने उसमें देखा होगा कि कोई भी कटिंग नहीं है। तो ये देखिए पार्ट टू पे आए हम, लॉन्ग क्वेश्चंस पे। एक दफ़ा सिर्फ आप लिख दें main part two, long question, उसके बाद क्वेश्चन, जो नंबर आप लिख रहे हैं क्वेश्चन नंबर वो एग्जैक्ट लिखना है बस। उसके बाद आपने हेडिंग देनी है क्वेश्चन की, स्टार्ट कर देना है। डेफिनेशन, अगर उसका इंट्रो नहीं है तो डेफिनेशन, अदरवाइज यहाँ पे आता है इंट्रोडक्शन, ठीक। इंट्रोडक्शन, उसके बाद इंट्रोडक्शन के बाद आप स्टार्ट करते हैं यहाँ पे डेफिनेशन। डेफिनेशन, डेफिनेशन के बाद आप यहाँ पे मेंशन करेंगे ग्राफ, ग्राफ के बाद ऐसे करके आप स्केच, स्केच जो आप यहाँ पे बना रहे हैं। अब ये जो लाइन है इसको अगर आप यहाँ पे इसके जो ये पॉइंट्स हैं आपने ये शो किया कि जैसे नंबर टू था तो यहाँ पे नंबर टू पे ये मार्क हुआ हुआ है, थ्री पे ये हुआ हुआ है। इसको आप देखें, ये मैं ब्लैक से अब इसको कर रही हूँ तो ये कितना अच्छा शो हो रहा है, पॉइंट्स पूरे पता चल रहे हैं कि ब्लैक से आपने उसको शो किया। तो नेक्स्ट देखें ये बुलेट्स बुलेट्स को भी आप ब्लैक से शो कर सकते हैं। ब्लैक यहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगेगा पेपर में। उसके बाद ये आप यहाँ पॉइंट्स लिख रहे हैं, उसके यहाँ पे आप ऐसे करके बुलेट्स को मेंशन कर सकते हैं। ये देखिए कितने मैंने आपको पेपर्स दिखाए हैं, सब में आपको ये ज़रूर आपने नोट किया होगा कि जो भी लाइन नीचे मेंशन की हुई है उसके नीचे आपने जहाँ पे वर्ड आ रहा है ना वहाँ से वो छोड़ देते हैं। वर्ड, कोई भी वर्ड आपका कट नहीं होना चाहिए, ठीक। कट करेंगे तो प्रेजेंटेशन ख़राब हो जाएगी बिल्कुल। आपने बहुत नीट सफाई के साथ साफ़ सुथरा पेपर करना है तो then आपके मार्क्स कम फुल आएंगे। हमने शॉर्ट आंसर में भी पूरे नंबर लेने हैं, लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूरे नंबर लेने हैं। ये देखें इस सवाल में जैसे प्रोफेसर रॉबिन का हम सवाल लिख रहे हैं तो प्रोफेसर रॉबिन के सवाल में इंट्रो था तो इंट्रोडक्शन लिखा, then definition, उसके बाद उसके मेरिट्स पे आएंगे एंड मेरिट स्टार्ट हो जाएंगे। जो मेरिट स्टार्ट हो रहे हैं, अगर आप नंबरिंग नहीं देना चाहते, ठीक, तो आप उसको बुलेट से शो कर सकते हैं। बुलेट्स मैंने आपको पहले भी बताई, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, सिंपल ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, ठीक है। तो ये कितनी डिफरेंट डिफरेंट बुलेट्स के तरीके कैसे आपने पेपर को करना है। पेपर सब बच्चों के आ रहे हैं, बहुत ही जल्द पेपर होने वाले हैं। तो ये राइटिंग क्लास जो है ये आप डेली डेली अटेंड करें। ये मैं रोज़ रात को सेशन ग्यारह बजे मैं फ्री होती हूँ, तो ग्यारह बजे रात को मैं ये सेशन लूँगी, presentation session. आज मैंने आपके साथ ये चंद पेपर थे, कुछ पेपर थे जो मुझे इसमें राइटिंग टिप्स के साथ जो मैंने बताई थी वो वैसे पेपर थे, तो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। कल भी मैं शेयर करूँगी। उसके अलावा नेक्स्ट क्लास में मेरी कोशिश होगी मैं आपके साथ डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें भी शेयर करूँ। उसके अलावा मैं आपके साथ कुछ कुकिंग की चीज़ें भी शेयर करूँगी, कैसे आप कुकिंग में भी ताकि बच्चों की हेल्प हो। तो ये था। और जब आप पेपर कर लें तो उस शीट को आपने कट ज़रूर कर देना है ताकि बाद में आपके पेपर के बाद कोई उसको यूज़ ना कर सके, ठीक। पूरा कट करना है, पूरा, ये लास्ट पे पूरा छोड़ना नहीं है पेपर में, पूरा कट करना है पेपर को, ठीक है। तो ये कुछ पेपर्स मैंने आपको दिखाया आज कैसे आप इसको कर सकते हैं। मैंने आपको कल भी बताया था कि पेपर में ऐसे करके कट नहीं करना आपने, यानी कोई वर्ड लिखा हुआ उसको आप कट कर दें, नहीं, आपने पेपर में कट करना ना। अगर कटिंग हो जाती है, ज़ाहिर है कटिंग कुछ बच्चों से हो जाती है, तो आपने ब्रैकेट्स लगा के साइड पे ब्रैकेट्स लगा के कट करना उसको, ठीक है? इधर ब्रैकेट लगाई, कट कर दिया, दूसरी जगह ब्रैकेट लगाएंगे तो कट कर देंगे। जिन्होंने पास्ता सीखना हो उन्हें मैं कल पास्ता भी सिखाऊंगी। अब ये तिजारती बैंक का सवाल है, तो देखें सबसे पहले मेन हेडिंग। अब सेकंड पेपर में भी आप नोट करें कि जो हेडिंग दी हुई है, हम बेसिकली क्वेश्चन सेंटर में लिख के नंबर वन, उसके बाद यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पे सेंटर करके इसको लिख रहे हैं। ये ज़्यादा मैंने आपको बताया बेस्ट मेथड है कि साइड पर लिखने से बेहतर आप इसको सेंटर में करके लिखें, ठीक। फिर देखें अब ये क्वेश्चन था एट मार्क्स का, इधर यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव मार्क्स क्यों मिले, क्या मिस्टेक हो सकती है? स्ट्रक्चर भी देखें कितना नीट बनाया हुआ है, ये स्ट्रक्चर देखें आप, ऐसे स्ट्रक्चर्स के ऐसे पेपर के मार्क्स बहुत अच्छे मिलते हैं। ये देखें जब फॉर्मूला आया तो सेंटर में उसको मार्कर से शो किया और कितना नीट लिखा हुआ है। मार्कर की राइटिंग आप देख लें या पेन की देख लें, दोनों राइटिंग्स ही, दोनों दोनों मार्कर की भी और पेन की राइटिंग भी बहुत अच्छी है, ठीक। ये देखें अब तफसीली जवाब पे है तो तब तफसीली सवाल लिख के उसकी हेडिंग दे के स्टार्ट। <clears throat> उसके बाद जब आप तफसीली सवाल को स्टार्ट करें सबसे पहले उसका तारुफ, देन ये देखें कितना अच्छा करके लिखा हुआ है कि पहले ये ये स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। अब जो स्ट्रक्चर बड़े होते हैं हम उनको इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो ये थे मेरे पास कुछ पेपर्स मैंने आपके साथ शेयर किए। ये मैंने आपको बताया कि सेंटर में ऐसे लाइन करके आप लिख सकते हैं। तो बस इतनी आज हमारी क्लास थी, जिन्होंने अटेंड की उनका बहुत शुक्रिया, थैंक यू आपने क्लास अटेंड की। और कोई आपके सवाल होंगे, जो भी आप क्वेश्चन करना चाह रहे हैं वो आप मुझसे यूट्यूब में भी कमेंट्स करके कर सकते हैं। अब ये वीडियो मैं वहाँ पे अपलोड कर दूँगी। और जहाँ तक रही बात कुकिंग क्लास की, तो कुकिंग मैं मैं कुकिंग क्लास की जहाँ तक बात रही, बेसिक से स्टार्ट करेंगे। ज़ाहिर है पहले लोग जो हैं सारे पास्ता खाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो जो मैं बनाऊंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, चाहे वो पास्ता हो, वाइट कढ़ाई हो, सैंडविचेज़ हो, हम सब साथ बनाएंगे। मैं आ, कल की क्लास जो है नेक्स्ट प्रेजेंटेशन क्लास वो कल होगी ग्यारह बजे। तो जो लोग आज क्लास नहीं ले सके वो कल की क्लास ज़रूर लें, क्योंकि कल नेक्स्ट अच्छे पेपर होंगे। और आपने जो ये वीडियो देखी, अगर आप इसकी राइटिंग प्रेजेंटेशन को मज़ीद देखना चाहते हैं कि ज़ाहिर अब ये सेशन तो ख़त्म हो जाएगा, कंप्लीट हो गया है, तो नेक्स्ट सेशन देखने के लिए आप कल उसको यूट्यूब पे चाहे मेरे Smart Learning Tree को सब्सक्राइब करें और वहाँ पे कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको प्रेजेंटेशन सेशन कैसा लगा। तो नेक्स्ट प्रेजेंटेशन क्लास इंशाल्लाह कल होगी और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में कुकिंग क्लास भी होगी। Thank you, अल्लाह हाफिज़।